मैं न्यूट्रल रह के कोई भी बातें करूंगा, आपको हो सकता है अच्छा लगे और हो सकता है कुछ बातें अच्छा ना लगे। अभी हाल ही में एक इंडियन कुछ मुस्लिमों ने नेपाली झंडा को जलाया था। ना तो ये रिश्ता नेपाल के केपी शर्मा ओली ने बनाया है, ना तो हमारे भारतीय प्रधानमंत्री मोदी जी बनाए हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं सागर राज, अभी आप देख रहे हैं Aarohi Films यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हमारे यहाँ एक कहावत है कि बांझ क्या जाने प्रसूति का दर्द क्या होता है। इसका मतलब दोस्तों कि जो कि नेपाल और भारत के बीच में जो विवाद चल रहा है, उसमें जो भारत के बीच में रह रहे लोग और नेपाल के बीच में रह रहे लोग को शायद इसका अंदाज़ा ही नहीं है कि जो रोटी बेटी का मतलब है वो क्या है। एक्चुअली में ये किस तरह का संबंध है वो लोग जानते ही नहीं है। ये तो सिर्फ वही लोग जान सकते हैं कि नेपाल के तराई के लोग जो कि मधेश में रहा करते हैं, मधेसी कहा जाता है, वो लोग जानते हैं, नहीं तो बिहार के लोग जानते हैं कि इन दोनों का संबंध कैसा है। दोस्तों, नेपाल और भारत का रिश्ता ऐसा है कि दो शरीर भले ही हो, आत्मा एक ही है, वैसे किस्म का ये दोनों का रिश्ता है। एक ज़मीन के टुकड़े की वजह से ऐसे रिश्ते को इस लेवल पे लोग लेकर चला गया है कि बहुत ही दिन प्रतिदिन ऐसा कठिनाइयाँ आते जा रहा है। और इसमें आने वाली कठिनाइयों की वजह मैं आप लोगों को कुछ बताता हूँ। सबसे पहला कारण है दोस्तों कि एक दूसरे की नेशन का रिस्पेक्ट ना करना। मैं यहाँ पर नहीं कहता हूँ कि नेपाल गलत है या इंडिया गलत है, मैं ये नहीं कहता हूँ। कुछ तथ्य रखता हूँ और आप लोग देखिए वीडियो और कहिए कि कौन सही है और कौन सा गलत है। मैं एक इंडियन हूँ और ये नहीं कहता हूँ कि इंडियन पूरे तरह से सही है और इंडिया में कोई गलती ही नहीं है, नेपाल पूरे के पूरे गलती कर रहा है, मैं ऐसा कुछ नहीं कहूँगा। मैं मीडिया नहीं बल्कि एक यूट्यूबर हूँ और मुझे पूरा साफ साफ दिखता है कि क्या चल रहा है और क्या सही है क्या गलत है। मैं न्यूट्रल रह के कोई भी बातें करूँगा, आपको हो सकता है अच्छा लगे और हो सकता है कुछ बातें अच्छा ना लगे। लेकिन दोस्तों वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, कुछ बातें आप लोगों को समझ में आए, लॉजिक समझ में आए तो प्लीज़ लाइक करके इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो पहला जो मैंने बात बताया था दोस्तों, पहला बात है कि एक दूसरे का नेशन का रिस्पेक्ट ना करना। अभी हाल ही में एक इंडियन कुछ मुस्लिमों ने नेपाली झंडा को जलाया था, जो कि कतई रूप से मानवीय कार्य नहीं है, इसे मानवीय कार्य कही नहीं जा सकता। मैं मानता हूं कि नेपाल और भारत के बीच में अभी कुछ रिश्ते में खटास आया है, लेकिन किसी भी नेशन का फ्लैग उसका सम्मान होता है, उसका गौरव होता है, और उसका जलाना मतलब उस देश का शान को जलाना होता है। तो इस मुस्लिम ने वो कर दिया जो कि आग में घी डालने का काम होता है। और ये बहुत भारी मात्रा रूप में हेट मिला नेपाल से इंडिया को, ये एक बहुत बड़ा कारण है। तो दोस्तों, बिना कुछ सोचे समझे ना नेपाल और भारत के रिश्ते के बीच में टिप्पणी मत किया करिए। ना तो ये रिश्ता नेपाल के केपी शर्मा ओली ने बनाया है, ना तो हमारे भारतीय प्रधानमंत्री मोदी जी बनाए हैं। ये रिश्ता सदियों से चलता आ रहा है और ये रिश्ता युगों से चलता आ रहा है दोस्तों, इसे हमने आपने नहीं बनाया है। और ये रिश्ता कितना गहरा है जाके आप बिहार के लोगों से पूछिए और नेपाल के मधेसी समुदाय से जाके पूछिए कि ये रिश्ता कैसा है। हर एक के घर में एक भारतीय से रिश्ता है तो हर एक भारतीय के घर में नेपाली से रिश्ता है। तो दोस्तों, ऐसे रिश्ते को कैसे हम लोग तोड़ सकते हैं? ऐसे रिश्तों को जंद जमीन के टुकड़ों की वजह से हम लोग ख़त्म नहीं कर सकते हैं। जो ज़मीन जिसका है वो उसको मिले, बस इस पे नेपाल और भारत के रिश्तों को नेपाल भारत और पाकिस्तान के रिश्ते की तरह ना कर दिया जाए। तो आप लोग से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि हेट मत फैलाइए, आप लोग जितना हो सके हेट मत फैलाइए। दूसरी बात है दोस्तों, इंडियन मीडिया हो या नेपाली मीडिया हो, मीडिया पे आंख मूंद कर विश्वास करना और उसके न्यूज़ को सच मान लेना आज के युग में एकदम बेवकूफ़ी वाले बात है। दोस्तों, न्यूज़ चैनल वाले अपने टीआरपी बढ़ाने के लिए आ, अपने न्यूज़ को बढ़ा चढ़ाकर बहुत ही ऐसा ढंग से दिखाते हैं कि, कि उसका जो दुश्मन हो या उसका जो विरोध करने वाला हो उसका खून खौल उठे, इस तरह से दिखाते हैं मीडिया। और जो भारतीय मीडिया है उसका तो कहना ही कुछ और है। दोस्तों, अगर दो साइड में कोई विवाद हो तो दोनों साइड का पक्ष, उसका क्या कहना है और इसका क्या कहना है, दोनों की तरफ दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू बताना रहता है। लेकिन हमारा जो भारतीय मीडिया है ना, सिर्फ अपना पक्ष बताता है और अपने आप को ही सच्चा और अगले को दोषी ठहराता है। हमारे भारतीय मीडिया में ये खूबी कुट कुट के भरा हुआ है। तो कृपया आप लोगों से निवेदन है कि ऐसे मीडिया की बातों पर विश्वास करके जल्दी ही भारत के विरोध आप लोग मत करें। और ख़ास करके जो हमारे गोस्वामी जी हैं, उनका तो बात खुद उनका इज्जत हमारे इंडियन लोग, हमारे भारतीय लोग नहीं करते हैं, तो आप लोग उनके बातों में कहाँ आ गए। तीसरा पॉइंट ये है कि दोस्तों, नेपाल के कुछ फ्रेंड लोग कहते हैं कि गोरखा रेजिमेंट के बारे में, आप लोग गोरखा रेजिमेंट को लेकर बार बार भारत को ताने मत दीजिए, क्योंकि आ, मैं मानता हूं कि गोरखा रेजिमेंट बेस्ट है, लेकिन ये मतलब नहीं है कि हमारे देश में कोई और रेजिमेंट उसके काबिल नहीं है। उसके भी कंपटीशन में ब्लैक कमांडोज है, सिख रेजिमेंट है, बहुत ऐसे रेजिमेंट है दोस्तों जो कि देश की रक्षा करने के लिए काफ़ी है, पर्याप्त है। चौथा पॉइंट है दोस्तों, अगर घर में हो या आपके अड़ोस पड़ोस में हो, किसी ज़मीन को लेकर अगर विवाद चल रहा हो तो अगर आप एक दूसरे को ब्लेम करते रहोगे, एक दूसरे से लड़ते रहोगे, बात से हो या कुछ भी तरीका से लड़ते रहोगे तो वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, जहाँ तक कि प्रॉब्लम बढ़ता ही जाएगा। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्व होगा एक ही तरीका से कि सब बैठ के एक टेबल पर बैठकर इस प्रॉब्लम का हल किया जाए और इसे प्रॉब्लम का सॉल्व किया जाए। तो यहाँ पर दोस्तों भारतीय सुरक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एक स्टेटमेंट दिए थे कि हमारे भारत और नेपाल के बीच में रोटी बेटी का संबंध है और इस संबंध को दुनिया का कोई भी ताकत नहीं तोड़ सकता है। उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था और उन्होंने कहा था कि जो नए मैप का जो प्रॉब्लम अभी आया है इसे हम लोग सॉर्ट आउट कर लेंगे एक बैठकर, अभी ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन थोड़ा शांति का वातावरण आने दीजिए, शांति आने दीजिए। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों दो दो प्रॉब्लम में चल रही थी। पहला प्रॉब्लम थी कोरोना वायरस, दूसरा चीन से भारत की जो लड़ाई हो रही थी वो। तो दोस्तों क्योंकि भारत के लिए सबसे बड़का चुनौतीपूर्ण जो बात थी वो कोरोना वायरस से लड़ना और चीन से लड़ना था, क्योंकि नेपाल तो हमारे मित्र देश है, हम बाद में भी बैठकर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते थे, लेकिन नेपाल के प्रधानमंत्री, नेपाल के राजनीतिक दल ने ये बात को नहीं समझा और इस नक्शे को पारित कर दिया और जहाँ तक इस विवाद को बढ़ा दिया है। दोस्तों पांचवा पॉइंट ये है कि नेपाल में एक और बिल पास किया गया है कि अगर किसी भी विदेशी महिला के साथ अगर नेपाली का शादी होता है और विदेशी महिला नेपाल में जाती है तो उसे सात साल वेट करना पड़ेगा नेपाली सिटीजनशिप के लिए। तो ऐसे में कुछ लोग विरोध कर रहे हैं इस फैसले का, जो कि कह रहे हैं कि भारतीय और नेपाल के बीच में जो रोटी बेटी का संबंध है इस पे ठेस पहुंच रहा है कहीं ना कहीं इस बिल से। दोस्तों अगर सच में कहा जाए तो इस बिल के पास होने पर जो नेपाल और भारत के बीच में रोटी बेटी का संबंध था उसमें कुछ तो प्रॉब्लमें आएंगी, लेकिन ये बात एक तरफा ही है। जो लोग बता रहे हैं वो पूरा बात नहीं बता रहा है। पूरा बात मैं आपको बता रहा हूँ कि नेपाल और भारत के बीच जो रोटी बेटी का संबंध है वो तो दिल से है ना, सिटीजनशिप को लेकर नहीं है, क्योंकि भारत में भी वो रूल है कि कोई फॉरेनर गर्ल आती है भारत में, भारतीय लड़के से शादी करता है तो उसे सिटीजनशिप लेने के लिए सात साल वेट करना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं नेपाल भी एक अच्छा स्टेप उठाया है और इसे सम्मान करना चाहिए आप लोगों का। लेकिन अगर सच में रोटी बेटी का संबंध को अच्छा करना है तो भारत को और नेपा, नेपाल को दोनों को इस जो टाइम है, टाइम को ड्यूरेशन का कम करना चाहिए। दो या तीन साल कर देना चाहिए कि इतने साल में सिटीजनशिप दे देना चाहिए दोनों देश में इक्वल टाइम। तो दोस्तों ये कहीं ना कहीं इस प्रॉब्लम को भी लेकर नेपाल और भारत के कुछ लोग हैं जो विरोध कर रहे हैं कि ऐसा बिल पास कर दिया है, ऐसा बिल पास कर दिया, तो ऐसा कुछ खास बात है नहीं। भारत में ऑलरेडी ये बिल पास हुआ है कि फॉरेनर गर्ल अगर आएगी भारत में तो उसे सात साल वेट करना पड़ेगा सिटीजनशिप लेने के लिए। दोस्तों फाइनल में मैं एक बात कहना चाहता हूं कि अगर भारत की ओर से पांच गाली नेपाल को पड़ती है तो नेपाल की ओर से दस गालियां भारत को भी पड़ेगी। तो ऐसे गाली गलौज करने से जहां तक कि दोनों देश के बीच में दूरियां ही आएंगी, आ, ये विवाद मिटेंगी नहीं। जहां तक कि दोस्तों दोनों देश में दूरी बढ़ते ही चले जाएगी। आ, दोनों देश के बीच के दूरी को ख़त्म करने वाला काम हम लोगों को करना है। तो आप लोग से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया होगा तो शेयर कीजिए। मैं यहाँ पर किसी भी देश का पक्ष नहीं लिया हूँ, बस न्यूट्रल बातें बता रहा हूँ कि हमें बीच में रह के काम करना चाहिए ताकि दोनों देश फिर से पहले की तरह एक हो जाए और दोनों का संबंध अच्छा हो जाए। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी दबा दें। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद, खुदा हाफिज़, हैव अ नाइस डे।